जहिन साथियों सौगत हैं आप सभी का एक वार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर जहां हम अगनिवीर भरती प्रिक्षा के आपको निसुल को तयारी करवा रहे थे साथ यहां मैट्स पढ़ रहे थे और मैट्स में मैंने आपको एक सीरीज पहले करवा दी थी क्योशन्स की जो इंपोर्टेंट क्योशन्स थे उधार दी गई याने कि अपने का जो क्योशन है किसका है साधारण ब्याज का क्योशन है और साधारण ब्याज वाला टोपिक में आप लोगों को बहुत अच्छे से तयार करवा चुका हूं पहले ही अपने को यहां पर क्या ग्याद करना है बहुत धन रासी याने कि अपने क क्या ग्याद करना है मूलधन ग्याद करना है क्या ग्याद करना है मूलधन और साधारन ब्याज का जो formula है वो मैं आप लोगों को लिखा चुका हूँ क्या होता है PRT by 100 अब यहां पर अपने को साधारन ब्याज दिया हुआ है कितना 280 रुपे पी अपने को ग्याद करना है अनकी मूलधन ग्याद करना है रेट अपने को दी हुई है कितनी साथ और टाइम अपने को दिया हुआ है चार बटे हंड्रेड अपने को पी की वेल्यू निकालनी है तो यह हंड्रेड तो आ जाएगा इधर और साथ और चार चला जाएगा कहां पर नीचे तो देखिए अब क्या होगा साथ से यह कितनी बार कैंसल हुआ चालीश और चार से कितनी बार हुआ ओहो यह तो गजब हो गया भाई डारिक्ट ही आंसर आगये तो दस गुणा सो सो मतलब की कितना आया एक हजार उपे कितना आया एक हजार उपे यह सी वाला उप्शन अपना की आओ गया आंसर मतलब अपने को कुछ भी नहीं करना था साधहन व्याज का जो सुत्र था वो लगाया और सीधा सीधा अपना आंसर आ गया ठीक है चले अगले क्योशन की तरफ अगला क्योशन एक से लेके कहां तक नब्य तक इनके बीच में जितनी भी संक्या आ रही हैं उनका ओसत ग्यात करना है अब देखे इतनी सारी संक्या अगर अपन लिखने बेटेंगे तो बहुत टाइम लगने वाला है अपने को हमें जब भी इस तरह के प्रश्न आएंगे तो हमको क्या कर सानवे बाई टू जब भाग देंगे तो कितना आएगा 45.5 ठीक है यही आ रहा है लो से चार से यह ग्यारा पांस से दस और यह ठीक है तो कितना आ रहा है 45.5 यह अपना क्या हो गया आंसर आपको याद रखना है अगर ऐसे केल्कुलेशन करने बिटेंगे तो नमबर दो व ही आप लोगों का क्या होगा ओसत होगा ठीक है चलिए अगला प्रश्ण खाद्य शामगरी का मुल्य दस प्रतिशत बढ़ गया खाद्य सामगरी थी उसका मुल्य क्या हो गया दस प्रतिशत बढ़ गया उपभोग था खाद्य सामगरी का प्रियोग कितने प्रतिशत कम करे कि उसका खर्च ना बढ़े इस तरह के क्वेशन बहुत आते हैं एक्जाम में ठीक है तो आप लोगों को द्यान से देखना है क्या हुआ खाद्दे सामगरी का जो है दस प्रतिशत मुल्य बढ़ गया तो जो मुल्य बढ़ता है उसको हम लिखेंगे ऊपर उपबोगता खाद होता तो फिर यह 110 की जगह क्या आ जाता नब्बे आ जाता बस खतम जीरो से जीरो गया कितना आया सो वाइं एलेवन यानि कि ग्यारा जब इसको डिवैड करेंगे तो कितना एगा नाइन एक बचेगा वन वन नाइन वन इलेवन तो यह डी वाला अपना क्या हो जाएगा व कम होता तो माइनस करते बहुत बढ़िया चलिए अगला जो क्योशन है सोला तता ठारा का चतुर्त अनुपात क्या होगा जब मैंने आपको अनुपात समानुपात वाली क्लास पढ़ाई थी तो उसमें चतुर्त अनुपात सब के बारे में बताया था अपने को इस क्योशन में क्या पूछा है चतुर्त अनुपात पूछा है इसका मतलब 16 इसका क्या पूछा है चतुर्त अनुपात पूछा है 16 और किसका 18 का 16 और 18 का क्या पूछा है चतुर्त अनुपात पूछा है चारो अनुपात आप लोगों को लिखने है लाश्ट में क्या लिखना है एक्स लिखना है केलकुलेशन कैसे करता है मद्य वाले और बाद वाले एक बार आप लोग भी ट्राइ कीजिए चतुर्त अनुपात निकालना है आप लोगों को एक बार ट्राइ कीजिए तब तक मैं पानी पी के आता हूं चलिए अरे इसमें एक गड़बर हो गया यहां बारा भी आएगा भी यह वह बारा नहीं लिख पाए अपन कोई बात नहीं बारा सोला तता अठारा का चतुर्त अनुपात क्या होगा यह अपने को बोला है एक कम हो गया था उसमें तो अपने को क्या निकालना है बारा का सोला और अठारा इसका क्या निकालना है चतुर्त अनुपात याना की चोता जिसको अपनने क्या ले लिया एक्स ले लिया परके इत्ना हो जाएगा बारा गुना एक्स जूला गुना अठारा अपने को एकस का का मान निशिक रहे है तो यह सोला गुना अठारह यह हो गया बारा थिक यह 4 से है च Detıld दो तीन टाइम चार से 4 और यह 3 सितनी वार आख शे भार एकस की वैड़क आ गए सबारन या बड़ा गड़बड हो गड़बड गया हो आई नहीं सकता है ना चलिए अगला क्योशन देखिए यदि एबी सी तीन चार साथ हो तो एप्लस बी प्लस सी अनुपात सी बराबर होगा अच्छा अपने वह एबी सी का अनुपात दिया हुआ है फिर अपने को क्या पूछा है इन तीनों का सम अनुपात सी इसका अनुपात अपने को पूछा गया है देखिए डारेक्ट दिया हुआ यहां पर एतीन है बी चार है और सी कितना है साथ अगर हम इन तीनों को वी प्लस कर दें A प्लस B प्लस सी तो ये कितना आया एक चारफ Rac ये कितना आ है अभरी आपने को ये 한ुपात पूचा प्रश्न जा भडा ही आसाउन साथ कल्सक्र ये ये हैं 14 a & c कितना है कितना है दो अनुपात 1 यानि कि option A अपना answer ज्यान से देखिए यहाँ पर एक अनुपात 2 भी है एक अनुपात 2 अपना answer नहीं है अपना answer क्या होगा दो अनुपात 1 ठीक है यह आपको थोड़ा ध्यान रखना है जल्दबाजी में हम क्या करते हैं चीज़े चेक तो करते सेनी सिधा टिक लगा देते हैं ठीक है यह सा नहीं करना ओप्षन भी अपने को थोड़ा ध्यान से देखना है नेक्स्ट क्योशन सोला के वर्ग मूल तथा चार के वर्ग का गुणनफल क्या होगा यह भी बहुत आशान प्रस्टन है बस थोड़ी सी लेंगवेज आप लोगों को ध्यान से देखनी है लेंगवेज का ही खेल हैं सोला के वर्ग मूल यान की सोला का क्या निकालना है वर्ग मूल सोला का तो क्य क्या निकालना है वर्ग चार का किसरों क्तina होता है अब इन दोनों का आपने कपनों को क्या करदेना है गुनअन्फल थो 16 को चार से गुना किया तो कितना है शिस्टीफोर तो अपना सर मैं क्या हो गया इतना सारा गुणा अपने को यहाँ पर दिया हुआ है, अगर हम इन सब को गुणा करने बेठेंगे, तो फिर अपने को बहुत टाइम लग जाएगा, हमको ऐसा नहीं करना है, इकाई अंक वाला प्रशन बहुत पूछा जाता एक्जाम में, जब भी इस तरह का प्रशन आए, तो आप लोगों को बस गुणा क्या करना है, इनका केवल इकाई इकाई अंक ही क्या कर दो, गुणा कर दो बस, क्या करना है आपको, केवल इकाई इकाई अंक ही गुणा करना है, इसका इकाई अंक कितना एक, इसका कितना नो, इसका कितना एक, इसका कितना नो, और उसका कि जाएगा छे सीधा पूरा गुणा भी निकरना अपने को इकाई अंक निकालना है तो बाती को गुणा मत करो क्योंकि आपने को सिर्फ और सिर्फ किसे काम है इकाई अंक से काम है ठीक है बात समझ में जब इस तरह का प्रशन दिया हो आपको केवल और केवल इकाई अंक ही करें ट्राइ किजिए एक बार आप लोग भी कैसे करेंगे इस तरह के प्रश्न किनी दो संख्याओं का योग दिया हुआ है आपको और उनका अंतर भी दिया हुआ है अपने को क्या निकालना है बड़ी संख्या निकालनी है क्या निकालना बड़ी संक्या ठीक है चलिए देखो अगर बेसिक से करना चाहो दो संक्या मानलो X और Y मानलिया आपने की कोई दो संक्या X और Y तो आपको X प्लस Y दिया हुआ है कितना 46 और X माइनस Y दिया हुआ है कितना 14 जब आप इसको प्लस करेंगे तो यहां से क्या हुआ यहां से Y से Y कट हो गया और यहां कितना बचा 2X इसको प्लस किया कितना आया 60 तो यहां से X की वेल्यू कितनी आ गई भी या 60 बटे 2 यहां कि X की वेल्यू कितनी आ गई 30 X की वेलु कितनी आगे 30. यहानिकि 30 यहaन चया क्या हो गया 20 यहां से वही की जब निकालोगे तो चोटी संक्या जाएगी यह तो वहाँ बेशिक तरीकह अगर आपको सोट करना है जो भी आपको बड़ी संक्या निकालनी होगी तो जो भी आपको दिया हुआ है जो भी आपको अंतर वर योग दिया हुआ है उसको दो से भाग दे दो सिदा और जब भी आपको छोटी संक्या निकालनी है तो उसका माइनस करके क्या कर दो भाग दे दो ठीक है आसान है देखो डारेक्ट कितना है 46 प्लस 14 बाइटू एनकि 60 बाइटू कितना गया 30 और यहाँ पर जब छोटी संक्या निकालोगे 46 माइनस 14 बाइटू इसका मतलग 32 बाइटू यान कि kतना अया 16 कितना तो छोटी संक्या पूछे तो छोटी कितनी है सोला और बड़ी संक्या पूछे तो बड़ी कितनी है तीस यहां से भी आप सोला निकाल सकते हो एक्स कि यहां पर कितना था एक्स की वेलू यहां डाल दो तो तीस डालो कि तो कितनी आ जाएगी सोला जाएगी ठीक है यह आप लोग डारेक से भी आसान ही इतना बड़ा नहीं है लेकिन अगर कोई बड़े नंबर आ जाए तो फिर थोड़ी अपने को केल्कुलेशन करनी पड़ेगी तो आप डारेक्ट ऐसे याद रख सकते हो चलिए नेक्स्ट क्योशन निम्न में से कौन सी एक भाज्य शंक्या नहीं है यह आपको बताइए क्या होनी चाहिए इन चारों में से क्या होनी चाहिए जो भाज्य है भाज्य मतलब होता है जिसमें किसी का भी भाग नहीं जाता और भाज्य मतलब जिसमें भाग चला जाता है साथ साथ किसी में भी साथ का हम किसी में भी साथ में किसी का भी भाग नहीं जाता तो यह अब भाज्य टॉंटी थ्री यह भी अपनी क्या है अब भाज्य एनकि इसके भी कोई गुणंखन नहीं है 37 यह भी भाज्य आप कौन सा उप्सन बचा सिर्फ यह वाला तो यह अपना क्या हो जाएगा आंसर इसका मतलब यह कौन सी संक्या है भाज्य उन्तालिस किसे बाज क्या से भी हो रहा है तो यह अपना क्या हो जाएगा आंसर नेक्स्ट वेशन देखिए और उसमें टाइम बहुत ज्यादा लगेगा जब आप ध्यांतर देखे होगे यहाँ भी six nine four is धिए यहां भी six nine four है तो हम क्या करेंगे six nine four को कॉमन ले लेंगे यहां कितना बचा four eight nine और यहां पर कितना बचा three eight nine यह six nine four common आगया आपके और यह कितना बचा यहहां पर so six nine four double zero अपना answer हो जाएगा six nine four double zero अपना आंसर हो गया आंसर नंबर सी आसान था अगर हम ऐसे देख रहे थे तो बहुत मुस्किल लग रहा था रहे भाई इतना क्लमबा कैसे गुणा करेंगे वोट टाइम लग जाएगा ना इसा नहीं है अपने को थोड़ा दिमाग लगा गर क्वेशन सोल करना है क्योंकि अगर आप यह तो बोड़ मास का क्वेशन है भाई कौन सा क्वेशन है बोड़ मास का बोड़ मास में आपको बहुत बढ़ा तरीके से बताया था पुरा वी बोड़ मास आपको एक लेक्चर में समझाया था अच्छे तरीके से देखिए बोड़ मास में क्या होता है सबसे पहले अपन कितना हो गया गुणा चार तो दो यह कितना हुआ चोबिस अब 24 को किसे गुणा कर दो आप दो से तो कितना हुआ 48 48 आप लोगों क्या हो गया आंसर हैं कि option number a कि कि आसान बोड मास का question था simple था कोई बड़ी बात नहीं है आप लोग आसानी से कर सकते हैं चलिए next question next and last question अपना आज का आज किस लेक्चर का ठीक है यह ऐसे प्रशन है जिस टैप के प्रशन आपको जनरली जीडी वाले एक्जाम में देखने को मिलते हैं किसी घन का विकर्ण रूट बारा सेंटिमीटर है यानि कि अपने को विकर्ण दिया हुआ है कितना रूट बारा और उसकी बुझा गयात करनी है बहुत आसान है फॉर्मूला बेश डिकोशन है देखो भाई घन के विकर्ण का फॉर्मूल बुझा गन के विकर्ण का फॉर्मूला लगाना है और आंसर पाना है कितना हो जाएगा बारा तो बुझा कितनी आ गई अब यह अंदर चला जाएगा तो कितना हो गया याने की रूट फॉर इसका मतलब कितना आया तू कितना आया तू तो भुझा कितने आ गई खतम आसान था याने कि अपने को बस फॉर्मूला याद होना चाहिए था फॉर्मूला याद है तो अपना आंसर आ जाएगा क्लियर यह हमारे जो इंपोर्टेंट क्योशन थे जिस टाइप के प्रशन आते हैं वो हमने डिसकस किये और भी कौन-कौन से टाइप के प्रशन आप लोगों के लिए एक्जाम में जो पूछे जाएंगे वो जल्द ही हम आप लोगों के लिए फिर से हजिर होंगे एक नई फिर से सरंकला लेकर तब तक के लिए आप लोग अपने तयारी जारी रखिए आपको आने वाले एक्जाम के लिए बेस्टो प्लक अच्छे से एक्जाम दीजिए और पूरी उर्जा और सकारात्मक्ता से एक्जाम दीज है तब तक के लिए जै हिन जै भारत मिलते हैं अगले वीडियो में बेस्ट होप लाग